bihar के नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav बेरोजगारी यात्रा पर निकलेंगे। आपको बता दें कि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कहा था कि हम बेरोजगारी यात्रा पर निकलेंगे। साथ ही साथ उन्होंने कहा था कि एक बेरोजगार रैला होगा गांधी मैदान में। हालांकि अब जिस तरीके से इस बयान को Tejashwi Yadav ने दिया है और अब इसका समर्थन जो Jitanram Manjhi पूर्व मुख्यमंत्री हैं उन्होंने समर्थन किया है और उन्होंने कहा है कि bihar में बेरोजगारी सबसे ज़्यादा है, इसलिए हम बेरोजगार यात्रा का समर्थन करते हैं। आपको बता दें कि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने आज से पहले भी कई बार उन्होंने कहा है कि बेरोजगारी रैला करेंगे। बेरोजगार रैला को लेकर Tejashwi Yadav ने कल स्पष्ट भी कर दिया है। जिस तरीके से नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav की नई शादी हुई, उसके बाद वो patna पहुंचे, जो तमाम प्रक्रियाएं हुई, उसके बाद कल वो लंबे समय के बाद पार्टी कार्यालय पहुंचे थे। पार्टी कार्यालय पहुंचने के बाद उन्होंने bihar में जिस तरीके से विशेष राज्य के दर्जे को लेकर लगातार मुख्यमंत्री Nitish Kumar मांग कर रहे थे, तो Tejashwi Yadav ने सवाल खड़े किए कि आखिरकार 16 सालों में उन्होंने क्या-क्या इस तरह के बयान जो है Tejashwi Yadav ने दिए। 16 साल से Nitish Kumar हैं तो आखिरकार वो भी विशेष राज्य के दर्जे की मांग कर रहे हैं, तो 16 साल में उन्होंने किया क्या? क्योंकि ये जिस तरीके से विशेष राज्य के दर्जे की बात है, तो जब लालू प्रसाद यादव और राबड़ी देवी का शासनकाल था, उसी वक्त अटल बिहारी वाजपेयी से जो है राबड़ी देवी ने विशेष राज्य के दर्जे की मांग की थी। उस वक्त Nitish Kumar ने इसको खंडन किया था, लेकिन आज फिर Nitish Kumar उसी चीज को मांग कर रहे हैं। तो 16 सालों में Nitish Kumar ने क्या किया है, इस तरह की बात Tejashwi Yadav ने कही थी। और उन्होंने यह भी कहा था कि बेरोजगार यात्रा पर निकलेंगे और बेरोजगार रैला भी करेंगे। इसको लेकर Jitanram Manjhi ने क्या कुछ कहा, जरा वो सुन।
देखिए, जब Nitish Kumar जी समाज सुधार के नाम पर जब यात्रा कर रहे हैं और अनेक आज कम से कम अपने समय काल में बारह तेरह यात्राएं कर चुके हैं, तो सबका अपना अपना उद्देश्य होता है। आज समाज को जगाने के लिए, समाज की जो परिस्थितियां हैं शराबबंदी को लेकर के वो जानने के लिए Nitish Kumar जी यात्रा करने वाले हैं बाईस थे, तो स्वागत योग्य है। उसी प्रकार से तेजस्वी प्रसाद अगर यहाँ अनएम्प्लॉयड हैं, bihar में सबसे ज़्यादा अनएम्प्लॉयड हैं, युवक लोग हैं, तो वैसी परिस्थिति में उनको जगाने के लिए अगर वो पूजा करते हैं तो उसमें क्वेश्चन का क्या सवाल है। और राजनीतिक पार्टी चलाते हैं, उनका अधिकार है वैसा करने का, वो कर रहे हैं। उस पर
मांझी जी मानते हैं ऐसा कि bihar में बेरोजगारी है?
बहुत, इसमें कोई शक नहीं है। बेरोजगार और युवक यहाँ bihar में हिंदुस्तान से सबसे ज़्यादा है और बेरोजगारी सबसे ज़्यादा है। इसलिए हम तो, हमारी सरकार भी बहुत काम इसके लिए क्या है, लाखों को रोजगार दिया है। बेरोजगारी का मतलब नौकरी नहीं होता है, नियोजन होता है। और नियोजन में चाहे मनरेगा की तरफ से हो, चाहे और सब तरफ से हो, ये स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड से हो या और लोगों के माध्यम से हो, माननीय मुख्यमंत्री ने बहुत सराहनीय काम किया है जिसमें लाखों लाख लोगों को रोजगार मिला है, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत बेरोजगार हैं। तो उसको बेरोजगारों के बारे में अगर प्रश्न उठाने के लिए तेजस्वी जी आगे बढ़ रहे हैं, समाज में जा रहे हैं, तो इसमें क्या गलत क्या कर रहे हैं?
अच्छा सर उन्नीस लाख वाली जो बात कही थी एनडीए सरकार ने, क्या लगता है ये पूरा हुआ है? क्योंकि अभी भी बेरोजगारी काफ़ी ज़्यादा है सर।
देखिए, अगर हर तरह के काम को अगर देखेंगे तो हम समझते हैं कि जो उन्नीस लाख कहा गया है, हम समझते हैं उन्नीस लाख पूरा होने की स्थिति में है, कोई गलत नहीं कहा गया था, वो उतना स्थिति में है, एक विधा से नहीं अनेकों विधा से।
जी। स्थिति में है। जी।
तो इसलिए उसको गिनना और उसका रिकॉर्ड पर क्या कहते हैं उसको डाटा देना वो तो सरकार का काम है, लेकिन मेरे समझ से सरकार बेरोजगारी दूर करने के लिए बहुत सा काम किया है, जो पूर्ववर्ती सरकारों ने 2005 के पहले की सरकारों ने ऐसी व्यवस्था नहीं की थी।
डाटा। जी जी।